भोजपुरी के दो बड़े सुपरस्टार जिन्होंने भोजपुरी को बर्बाद कर दिया है, उन दोनों स्टारों का नाम है, एक का नाम pawan singh तो दूसरे का नाम खेसारी लाल यादव। pawan singh के नाम के आगे पावर स्टार लगता है तो खेसारी लाल यादव के नाम के आगे ट्रेंडिंग स्टार। लेकिन इन दोनों पावर स्टार और ट्रेंडिंग स्टार ने मिलकर भोजपुरी को बर्बाद कर दिया है। अब कैसे बर्बाद किया है इस वीडियो में समझिए आप। भोजपुरी में कई ऐसे कलाकार हैं जिनमें हर वो क्वालिटी है जो एक कलाकार में होनी चाहिए, लेकिन उन्हें ना तो अच्छी फिल्म मिलती है ना उन्हें अच्छे गाने मिलते हैं एल्बम करने को। हम आपको दो बड़े उदाहरण दे रहे हैं, एक akshara singh का, दूसरा Kajal raghwani का। भोजपुरी के दो सुपरस्टार कहें, जो भी स्टार कहें, हीरोइन में सबसे ऊपर वर्तमान भोजपुरी में अपने आप को देखती है और लोग भी देखते हैं, लोग प्यार और समर्थन खूब करते हैं। लेकिन आज की तारीख में खेसारी लाल यादव से Kajal raghwani की व्यक्तिगत संबंध जैसे ही बिगड़े, उनको ना तो एल्बम मिल रही है अच्छी और ना ही फिल्म मिल रही है। आज की तारीख में Kajal raghwani भोजपुरी से दरकिनार कर दी गई है, जिनमें हर वो क्वालिटी है। दूसरा बड़ा नाम akshara singh का। pawan singh से व्यक्तिगत संबंध खराब क्या हुए, उन्हें आज की तारीख में ना तो अच्छे एल्बम मिल रहे हैं और ना ही अच्छी फिल्म मिल रही है। ये दो बड़े कलाकारों ने भोजपुरी को डुबा दिया है। कोई भाई को प्रमोट कर रहा है तो कोई अपनी बेटी को प्रमोट कर रहा है। जब इन दोनों स्टारों को ऐसा लगता है कि हमारी फैन फॉलोइंग घट रही है या फिर हमारे फैंस बट रहे हैं, तो तुरंत कोई ना कोई विवाद कर देता है। कोई किसी का नाम लेकर, कोई अपनी बेटी के नाम लेकर रोना रोने लगता है और विवाद शुरू हो जाता है। फिर टीआरपी जस की तस हो जाती है और बढ़ी जाती है। याद कीजिएगा, भोजपुरी, आज की भोजपुरी मतलब उनकी पहचान, उनकी परिभाषा बस इतनी है कि विवादों से उनका नाता रहता है। भोजपुरी मतलब विवाद ही होता है, यही बड़ी वजह है। और ऐसे हजारों कलाकार हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में जो कुछ अच्छा करना चाहते हैं, उनमें हर वो क्वालिटी है, चाहे वो गायकी की हो, एक्टिंग की हो, जो भी कहे, लेकिन वो आगे इसलिए नहीं बढ़ पाते हैं क्योंकि वो तलवे नहीं चाटते हैं। अगर आपको भोजपुरी में आगे बढ़ना है, कुछ करना है, सिनेमा में अच्छे एल्बम में काम करना है, तो आपको दो में से किसी एक का तलवा चाटना होगा। अगर तो आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको ना तो अच्छी फिल्म मिलेंगी और ना ही अच्छे एल्बम मिलेंगे, चाहे आप में लाख क्वालिटी क्यों ना हो। ये गारंटी है कि आपको कुछ नहीं मिलेगा। यही बड़ी वजह है आज की भोजपुरी जो है वो एक अंधकार की ओर चल दी है, जिसे रोकना सभी का फर्ज है। तो ऐसे में लोगों से रिक्वेस्ट है, लोगों से आग्रह है इंडिया टॉप का कि अगर आप भोजपुरी को बचाना चाहते हैं तो नए लोगों को मौका दीजिए, नए लोगों को देखिए, उनका रिस्पॉन्स अच्छा होना चाहिए। अगर वो अच्छा कर रहे हैं तो उन्हें सपोर्ट कीजिए, ताकि pawan singh और खेसारी लाल जैसे कलाकार जिन्हें ऐसा लगता है कि भोजपुरी पर हम ही दो लोग हैं, और भी कई लोग हैं, लेकिन आज के डेट में सच्चाई ये है कि भोजपुरी की फिल्में थिएटर तक नहीं पहुंच पा रही है। डायरेक्टर प्रोड्यूसर को भरोसा नहीं है कि थिएटर तक मेरी फिल्म जाएगी कि नहीं जाएगी, इसलिए वो अलग अलग प्लेटफॉर्म पर रिलीज कर देते हैं। तो आज की भोजपुरी की परिभाषा ये है। तो ऐसे में लोगों को आगे आना होगा, जाति धर्म से ऊपर उठकर भोजपुरी को अगर बचाना है तो फिर आपको देखना होगा, आपको तय करना होगा कि आखिर भोजपुरी में मेहनत कौन कर रहा है, किसे समर्थन करना चाहिए, किसे सपोर्ट करना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर भोजपुरी जो है वो खत्म हो जाएगी। थोड़ी बहुत जो बची है भोजपुरी, जिस भोजपुरी को मनोज तिवारी ने नया रूप दिया, उस भोजपुरी को अगर बचाना है तो व्यूअर, ऑडियंस जिसे भगवान कहा जाता है, उसे जागरूक होना होगा। क्योंकि दो बड़े कलाकारों ने भोजपुरी पर कब्जा कर लिया, और कब्जा ऐसा वैसा नहीं, इन दोनों ने भोजपुरी को बांट लिया है। कोई अहिरान करता है, कोई बबुआन करता है, ताकि उनका टीआरपी टाइट रहे और ऐसे विवाद चलता रहे, उनका टीआरपी बनता रहे और वो वही भोजपुरी पर राज करे, वही भोजपुरी पर उनको कुछ फिल्म मिले जिन्हें पवन और खेसारी चाहेंगे। और ये एक बड़ी लेवल की पॉलिटिक्स है जिसे लोगों को भी समझना चाहिए और लोगों को जात पात में नहीं बटकर क्वालिटी के ऊपर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कलाकार की कोई जाति नहीं होती साहब। आप याद कीजिए, आप गौर कीजिए उन बातों पर कि जब भी लोगों को अपना कोई गाना बूम कराना होता है, कोई गाना रिलीज होने वाला होता है, उससे पहले विवाद हो जाता है, चाहे खेसारी लाल यादव हो या pawan singh हो। भोजपुरी में एक ट्रेंड चला है कि अगर आपको स्टार बनना है, अगर आपको चमकना है, टीआरपी लेना है, तो कुछ अनर्गल टिप्पणी कर दीजिए, कुछ आए बाएं कुछ भी गंदा गाना गा दीजिए, आप रातों रात वायरल हो जाएंगे। लेकिन उन सब चीज़ों से बचना होगा अगर आप भोजपुरी को बचाना चाहते हैं तो। तो एक लाइन में खेसारी लाल, pawan singh, कोई भाई को प्रमोट कर रहा है, कोई बेटी को प्रमोट करने के चक्कर में भोजपुरी को बर्बाद कर दिया। और अच्छे अच्छे हीरो जिनमें हर वो क्वालिटी है, हीरोइन जिनमें हर वो क्वालिटी है, वो आज झक मार रहे हैं। उनके पास ना तो अच्छे एल्बम आ रहे हैं, ना ही अच्छी फिल्में आ रही है, ताकि उनमें काम कर कर लोगों को बता सके कि हम भी हैं जो कुछ अच्छा करना चाहते हैं, हमें वो क्वालिटी है कुछ अच्छा करने का। लेकिन दुर्भाग्यवश आज की भोजपुरी अंधकार की ओर चल दी है, जहाँ विनाश के अलावा और कुछ है ही नहीं।